सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Flag and Pennant के विषय में। Flag and pennant chart pattern का ही एक रूप है। दोस्तों, Flag and Pennant दो अलग अलग Chart Pattern हैं, लेकिन यह बिल्कुल एक समान दिखाई देते हैं, इसलिए मैं इन दोनों को एक साथ समझा रहा हूँ। दोस्तों, Flag का मतलब होता है झंडा और Pennant का मतलब होता है झंडी या पताका। दोस्तों, flag and pennant short term और मीडियम टर्म ट्रेडिंग के लिए उपयोग में आने वाले Chart Pattern हैं। Flag and pennant chart pattern दोनों दो दो प्रकार के होते हैं, bullish continuation flag and pennant और bearish continuation flag and pennant. Bullish continuation flag and pennant तेजी के ट्रेंड को बरकरार रहने का संकेत देते हैं, मतलब कि जो तेजी का ट्रेंड चल रहा है वो आगे और भी चलेगा। और bearish continuation flag and pennant मंदी के ट्रेंड को बरकरार रहने के संकेत देते हैं, मतलब कि जो मंदी का ट्रेंड चल रहा है वो आगे और भी चलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि flag and pennant chart pattern कैसे बनते हैं और इनके बनते समय हमें किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहले हम समझते हैं कि बुलिश कंटिन्यूएशन Flag कैसे बनता है। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में एक शार्प तेजी का मूव आता है और Flag Chart Pattern के बनने में यह आवश्यक है कि शुरुआती तेजी का ट्रेंड एक शार्प अप ट्रेंड हो। इस शार्प अप ट्रेंड को Flag पैटर्न के साथ Flag pole कहते हैं, मतलब कि झंडे का डंडा। जब बाजार में इतना तेज शार्प मूव आता है तब चार्ट में वॉल्यूम सामान्य से अधिक होता है। इसके बाद प्राइस एक रेसिस्टेंस बनाता है और एक छोटे से कंसोलिडेशन पीरियड में चला जाता है। कंसोलिडेशन पीरियड मतलब कि एक सीमित रेंज। इस कंसोलिडेशन पीरियड का झुकाव नीचे की तरफ होता है। इस कंसोलिडेशन पीरियड में छोटे-छोटे सपोर्ट और रेसिस्टेंस बनते हैं। जब दो सपोर्ट और दो रेसिस्टेंस बन जाए तो उसके बाद दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचना है। इसके बाद दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए दूसरी ट्रेंड लाइन खींचना है। अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Flag पैटर्न के साथ दोनों ट्रेंड लाइन एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए। यह बहुत ही आवश्यक है। यह एक छोटे से प्राइस चैनल के जैसा दिखाई देता है। इसके बाद जब प्राइस रेसिस्टेंस लाइन को तोड़कर उसके ऊपर चला जाए तब यह पैटर्न पूरा होता है और इसी के साथ तेजी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है। जब पैटर्न में ब्रेकआउट होता है तब वॉल्यूम भी बढ़ने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से bullish continuation flag chart pattern की रचना होती है। बुलिश Pennant पैटर्न में बुलिश Flag पैटर्न की तुलना में थोड़ा सा फर्क होता है। Pennant पैटर्न में कंसोलिडेशन पीरियड के समय दोनों ट्रेंड लाइन एक दूसरे के समानांतर न होकर एक दूसरे को एक पॉइंट पर आकर काट देती हैं। इसके बाद जब प्राइस रेसिस्टेंस लाइन को तोड़कर उसके ऊपर निकल जाए तब यह पैटर्न पूरा होता है और तेजी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है।
इस प्रकार से bullish continuation pennant chart pattern की रचना होती है। अब हम समझते हैं कि बेरिश कंटिन्यूएशन Flag पैटर्न कैसे बनता है। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में एक शार्प मंदी का मूव आता है और bearish continuation flag chart pattern के बनने में यह आवश्यक है कि शुरुआती मंदी का ट्रेंड एक शार्प डाउन ट्रेंड हो। इस शार्प डाउन ट्रेंड को बेरिश Flag पैटर्न के साथ Flag pole कहते हैं, मतलब कि झंडे का डंडा। जब बाजार में इतना तेज शार्प मूव आता है तो चार्ट में वॉल्यूम सामान्य से अधिक हो जाता है। इसके बाद प्राइस एक सपोर्ट बनाता है और एक छोटे से कंसोलिडेशन पीरियड में चला जाता है। कंसोलिडेशन पीरियड मतलब कि एक सीमित रेंज। इस कंसोलिडेशन पीरियड का झुकाव ऊपर की तरफ होता है। इस कंसोलिडेशन पीरियड में छोटे-छोटे सपोर्ट और रेसिस्टेंस बनते हैं। जब दो सपोर्ट और दो रेसिस्टेंस बन जाए तो उसके बाद दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचना है और इसके बाद दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए दूसरी ट्रेंड लाइन खींचना है। अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Flag पैटर्न के साथ दोनों लाइनें एक दूसरे के समानांतर होना चाहिए। यह बहुत ही आवश्यक है। यह एक छोटे से प्राइस चैनल के जैसा दिखाई देता है। इसके बाद जब प्राइस सपोर्ट लाइन को तोड़कर उसके नीचे चला जाए तब यह पैटर्न पूरा होता है और इसी के साथ मंदी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है। जब पैटर्न में ब्रेकडाउन होता है तब वॉल्यूम भी बढ़ने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से bearish continuation flag chart pattern की रचना होती है। बेरिश Pennant पैटर्न में बेरिश Flag पैटर्न की तुलना में थोड़ा सा फर्क होता है। Pennant पैटर्न में कंसोलिडेशन पीरियड के समय दोनों ट्रेंड लाइनें एक दूसरे के समानांतर न होकर एक दूसरे को एक पॉइंट पर आकर काट देती हैं। इसके बाद जब प्राइस सपोर्ट लाइन को तोड़कर उसके नीचे चला जाए तब यह पैटर्न पूरा होता है और मंदी का ट्रेंड एक बार फिर से चलने लगता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से bearish continuation pennant chart pattern की रचना होती है। दोस्तों, Chart Pattern के साथ टाइम फ्रेम का कोई इतना महत्व नहीं है। यह हर एक टाइम फ्रेम में बनते हैं और हर एक टाइम फ्रेम में अच्छी तरह से काम भी करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Flag एंड Pennant के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपने अभी तक रिस्क रिवार्ड रेशियो और स्टॉप लॉस थ्योरी का वीडियो नहीं देखा है तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि Chart Pattern के साथ खरीदी और बिकवाली करने में रिस्क रिवार्ड रेशियो और स्टॉप लॉस थ्योरी का महत्वपूर्ण उपयोग है। इन दोनों वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप वहां जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि बुलिश कंटिन्यूएशन Flag के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में बुलिश Flag का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है तो आपको सबसे पहले जो consolidation पीरियड है उसमें दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचना है और इसके बाद दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए दूसरी ट्रेंड लाइन खींचना है। अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल बुलिश Flag पूरा होने के बाद रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदारी करना है और खरीदारी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है, उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपकी खरीदारी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहाँ से Flag पैटर्न के पोल की शुरुआत होती है, इसे हम नाम देते हैं पॉइंट ए, और जहाँ पर पहला रेसिस्टेंस बनता है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट बी। अब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट होगा। जब प्राइस रेसिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो उसके ऊपर पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस हमारा टारगेट होगा। जैसे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस 20 पॉइंट का है तो हमारा टारगेट रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर 20 पॉइंट का होगा। और जब प्राइस 20 पॉइंट के डिफरेंस तक पहुंच जाए तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम बुलिश कंटिन्यूएशन Flag के साथ खरीदी कर सकते हैं और बिल्कुल इसी प्रकार से आपको बुलिश कंटिन्यूएशन Pennant के साथ भी खरीदी करना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि बेरिश कंटिन्यूएशन Flag के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में बेरिश Flag का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है तो आपको सबसे पहले जो कंसोलिडेशन पीरियड है उसमें दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचना है और इसके बाद दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए दूसरी ट्रेंड लाइन खींचना है। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल बेरिश Flag के पूरा होने के बाद सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दी है उसके हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहां पर करना है। प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहां से Flag पैटर्न का पोल बनना शुरू हुआ है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट ए, और जहां पर पहला सपोर्ट बना है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट बी।
अब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट होगा। जब प्राइस सपोर्ट लाइन को ब्रेक करके उसके नीचे क्लोजिंग दे देता है तो उसके नीचे पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस हमारा टारगेट होगा। जैसे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस 20 पॉइंट का है तो हमारा टारगेट सपोर्ट लाइन के नीचे 20 पॉइंट का होगा। और जब प्राइस 20 पॉइंट के डिफरेंस तक पहुंच जाए तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम बुलिश कंटिन्यूएशन Flag के साथ बिकवाली कर सकते हैं और बिल्कुल इसी प्रकार से हमें बेरिश कंटिन्यूएशन Pennant के साथ भी बिकवाली करना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चार्ट में flag and pennant chart pattern को समझ लेते हैं कि flag and pennant chart pattern के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर चार्ट में मैं आपको उदाहरण के लिए एक Pennant का और एक Flag का उदाहरण बताऊंगा, जिससे कि आपके दोनों ही टॉपिक पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। इसके बाद आपको जिस भी टाइम फ्रेम में Flag या Pennant का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा हो, आप उस टाइम फ्रेम को खोल लीजिए। जैसा कि मुझे यहाँ पर डेली चार्ट में Pennant का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, तो मैंने यहाँ पर डेली चार्ट की टाइम फ्रेम को खोल रखा है। तो अब हम समझते हैं कि बुलिश कंटिन्यूएशन Pennant के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। बुलिश Pennant के साथ हमें खरीदारी करने के लिए यह देखना है कि बुलिश Pennant के जो दोनों रेसिस्टेंस हैं, उन दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए हमें एक ट्रेंड लाइन खींचनी है। तो ये रहा हमारा पहला रेसिस्टेंस और ये रहा हमारा दूसरा रेसिस्टेंस। अब मैं इन दोनों के हाई को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींच देता हूँ। इसके बाद हमें दोनों सपोर्ट के लो को टच करते हुए दूसरी ट्रेंड लाइन खींचनी है। तो ये रहा हमारा पहला सपोर्ट और ये रहा हमारा दूसरा सपोर्ट। अब मैं इन दोनों के लो को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींच देता हूँ। अब हमें इसमें खरीदारी करने के लिए यह देखना है कि जब Pennant का फॉर्मेशन तैयार हो जाए तो उसके बाद जो भी कैंडल रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर जाकर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदारी करना है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल ने रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है। इसका मतलब ये है कि हमें इस वाली कैंडल में खरीदारी करना है। इसके बाद जिस कैंडल ने रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। मतलब कि हमें इस कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है।
अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहाँ से Pennant पैटर्न का पोल तैयार हो रहा है, वहाँ से लेकर Pennant पैटर्न के पहले रेसिस्टेंस तक हमारा टारगेट होगा। तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ से Pennant पैटर्न का पोल तैयार हो रहा है और ये रहा हमारा पहला रेसिस्टेंस। तो Pennant पैटर्न के लोवेस्ट लो से पहले रेसिस्टेंस के बीच का जो डिफरेंस है वो रेसिस्टेंस लाइन के ऊपर हमारा टारगेट होगा। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल में हमारा टारगेट अचीव हो रहा है। तो इसका मतलब ये है कि हमें इस वाली कैंडल में प्रॉफिट बुक करना है। लेकिन अगर आपने ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग किया होगा तो आपका स्टॉप लॉस इसी कैंडल में हिट हो जाएगा, तो आपका प्रॉफिट बुक इसी कैंडल में हो जाएगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम बुलिश कंटिन्यूएशन Pennant के साथ खरीदारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Flag पैटर्न के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। Flag पैटर्न के साथ बिकवाली करने के लिए आपको सबसे पहले जो Flag पैटर्न के दो रेसिस्टेंस हैं, उन दोनों रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचना होगी। तो ये रहा हमारा पहला रेसिस्टेंस और ये रहा हमारा दूसरा रेसिस्टेंस। अब मैं इन दोनों को मिलाकर एक ट्रेंड लाइन खींच देता हूँ। इसके बाद आपको दोनों सपोर्ट को मिलाकर एक दूसरी ट्रेंड लाइन खींचनी है। तो ये रहा हमारा पहला सपोर्ट और ये रहा हमारा दूसरा सपोर्ट। अब मैं इन दोनों के लो को टच करते हुए एक दूसरी ट्रेंड लाइन खींच देता हूँ। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल Flag पैटर्न पूरा होने के बाद सपोर्ट लाइन के नीचे जाकर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है। तो आप यहाँ पर देखिए कि ये वाली कैंडल सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दे रही है, तो इसका मतलब ये है कि हमें इस वाली कैंडल में बिकवाली करना है। और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने सपोर्ट लाइन के नीचे क्लोजिंग दी है उसी के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। मतलब कि हमें इस कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहाँ पर Flag पैटर्न के पोल का हाईएस्ट हाई है वहाँ से लगाकर पहले सपोर्ट तक हमारा टारगेट होगा। तो ये रहा हमारा Flag पैटर्न का हाईएस्ट हाई और ये रहा Flag पैटर्न का पहला सपोर्ट। तो अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो सपोर्ट लाइन के नीचे हमारा टारगेट होगा। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल में हमारा टारगेट अचीव हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हमें इसी कैंडल के अंदर प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम बेरिश कंटिन्यूएशन Flag पैटर्न के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक एक उदाहरण दोनों पैटर्न के समझा दिए हैं। उम्मीद है आपको यह दोनों पैटर्न समझ में आ गए होंगे। तो दोस्तों, यह थी Flag एंड Pennant के विषय में संपूर्ण जानकारी।
उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।